Hello and welcome friends, this is ampachouri and you are watching Masters in Ethical Hacking YouTube channel. तो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताने वाला हूँ एक बहुत ही बेहतरीन टूल के बारे में जिसका नाम है सैंड मैप, और हैकर्स के द्वारा लिया गया सेकंड स्टेप्स जो होता है यानी कि scanning, उसमें बहुत ज़्यादा ये काम आ सकता है फ्रेंड्स। तो इसी के बारे में हम जानने वाले हैं, होप सो ये आपको पसंद आएगा। मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये जो वीडियो है शुरू से एंड तक पूरा देखें, क्योंकि इसमें आप सीखने वाले हैं port scanning के बारे में, network scanning के बारे में, इवन बैनर ग्रैबिंग के बारे में। ऐसी बहुत सारी जो टेक्निक्स हैं वो सिर्फ एक ही टूल की मदद से आप कर पाएंगे और वो भी बहुत आसान तरीके से। तो चलिए फ्रेंड्स, इस टूल के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं और कैसे करेंगे इसके बारे में भी समझते हैं। उससे पहले जिन लोगों ने चैनल को अब तक Subscribe नहीं किया है, Subscribe करें, नोटिफिकेशन बटन को दबाएं ताकि आपको latest वीडियोज़ मिलते रहें। तो फ्रेंड्स, अब हम जिस टूल का इस्तेमाल कर रहे हैं, जैसा कि मैंने आपको बताया सैंड मैप, हम इस टूल का इस्तेमाल करने जा रहे हैं। ये बहुत ही सपोर्टिंग, यानी इसका जो इस्तेमाल है आप यहाँ पढ़ सकते हैं, सिस्टम रिकॉन्सिनेंस में इसका इस्तेमाल किया जाता है। ये यूज़ करता है मैसिव एनमैप इंजन का, यानी कि एनमैप का ही इस्तेमाल करता है, लेकिन इसके साथ आप मल्टीपल स्कैनिंग्स कर सकते हैं। ये इसका बहुत अच्छा वो है, मतलब फीचर है। दूसरी बात, यूज़र फ्रेंडली है, इसकी मदद से आप port scanning कर सकते हैं, सर्विस डिस्कवरी कर सकते हैं, नेटवर्क नेटवर्क के बारे में डिस्कवरी कर सकते हैं, यानी कि किसी भी नेटवर्क के अंदर कौन से होस्ट हैं जो कि ओपन है, क्लोज हैं, उन पे कौन सी पोर्ट्स ओपन हैं, उन पे कौन कौन सी सर्विसेज चल रही हैं, कौन से ऑपरेटिंग सिस्टम का वो इस्तेमाल करते हैं। इस तरह की बहुत सारी जानकारी आप कर पाएंगे इस वीडियो के बाद। तो फ्रेंड्स, अब सबसे पहले क्या करना है, हमें इसे करना होगा इंस्टॉल। तो मैं इसे कर लेता हूँ यहाँ से कॉपी एड्रेस को, जैसा कि आप सभी जानते हैं गिट क्लोन करके हमें इसका इस्तेमाल करना है। तो सबसे पहले हम यहाँ एक कमांड लगाने वाले हैं गिट क्लोन, और मैं उस एड्रेस को कर देता हूँ पेस्ट और एंटर। हालांकि मैंने इस टूल को पहले लिया हुआ है ताकि टाइम आप लोगों का खर्च ना हो, तो ये तरीका तो सिंपल ही हो गया। उसके बाद हम चलते हैं एल एस, और यहाँ आप देख सकते हैं कि यहाँ पे लिखा हुआ है सैंड मैप। तो मैं सीडी से अंदर चला जाता हूँ सैंड मैप वाली फाइल के अंदर, यहाँ पे एल एस हम करेंगे। उसके बाद हमें जो फाइल चलानी है उसका नाम है, यहाँ पे आप देख सकते हैं the name of the file is setup. तो मैं इस फाइल को चला देता हूँ सेटअप डॉट एस एच, और ये आपको करना होगा इंस्टॉल। जैसे ही आप इसे इंस्टॉल करेंगे, और ऑलरेडी ये इंस्टॉल हो चुका है यहाँ पे पहले से। अब हम इसे चलाने के बारे में बात करते हैं तो आपको यहाँ लिखना होगा सैंड मैप। इंस्टॉल करने के बाद आप इसे सैंड मैप लिखेंगे तो ये जो है वो रन अप हो जाएगा। एक चीज़ और आपको याद रखनी है, फुल स्क्रीन ऑटोमेटिक कर देगा, यानी कि फुल स्क्रीन में ही ये चलता है ताकि आपको अच्छे और बेटर रिजल्ट्स मिल पाएँ। आप यहाँ देख सकते हैं थोड़ा सा ये टाइमिंग ले रहा है लोड होने में, और after then it will work. तो फ्रेंड्स, जैसे ही आप देख सकते हैं कि ये लोड हो चुका है। लोड होने के बाद सेकंड वर्क अब हमारा आता है यहाँ पे।
कि इसे कैसे इस्तेमाल करें। तो उसके लिए फ्रेंड्स आपको लिखना होगा हेल्प। जैसे ही आप हेल्प लिखेंगे इसे यूज़ करने के जो पूरे तरीके हैं वो सब आ गए। सबसे पहले हम समझते हैं इसकी जो मेन कमांड्स हैं उनके बारे में। तो हेल्प तो आप समझ ही गए होंगे। उसके बाद लिस्ट, जितने भी मॉड्यूल्स हैं उनकी जानकारी आपको मिलेगी। सो क्या करेगा, मॉड्यूल्स को की के साथ दिखाएगा। कॉन्फ़िग क्या करता है, की मॉड्यूल्स की, यानी कि सो ग्लोबल और मॉड्यूल कॉन्फ़िगरेशन दोनों चीज़ें दिखाएगा। तो ये आप यहाँ से देख सकते हैं। मेन कमांड्स के बाद मॉड्यूल कमांड्स की हम बात करते हैं। फ्रेंड्स अगर कोई भी मॉड्यूल आप यूज़ कर रहे हैं तो कौन सी कमांड इस्तेमाल करनी है आपको, ये सारी कमांड यूज़ करनी है। मॉड्यूल के अंदर जाने के बाद आपको यूज़ करनी है, मैं आपको बता देता हूँ। थर्ड वन है फ्रेंड्स, एग्जाम्पल के जरिए इसने दिखाया हुआ है कि आप इन कमांड्स को कैसे यूज़ कर सकते हैं। So sample config terminal use sample, इस तरह से आप इनका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स सबसे पहले हम इसके मॉड्यूल्स देख लेते हैं L I S T list command से। लिस्ट कमांड जैसे ही आप देंगे इसके अंदर जितने भी मॉड्यूल्स हैं आप यहाँ देख सकते हैं, अप्रॉक्स 31 मॉड्यूल्स हैं और 459 इसके प्रोफाइल्स हैं। अब इन पे हम देखते हैं कि क्या-क्या कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स सबसे पहले आप देखिए awesome, awesome Nmap predefined commands module है यहाँ पे। होस्ट डिस्कवरी क्या करेगा, होस्ट को डिस्कवर करेगा, 12 प्रोफाइल हैं इसके। ब्रॉडकास्ट क्या करेगा, ब्रॉडकास्ट मॉड्यूल्स को फाइंड करेगा। इसके बाद एच टी टी पी वल्नरेबिलिटी है, सी वी वल्नरेबिलिटी यानी फाइंड करेगा। H T T P service module है। तो लगभग लगभग यहाँ पे 31 मॉड्यूल्स हैं जिनका आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अब जिस भी मॉड्यूल का इस्तेमाल करना चाहें उसके लिए आपको लिखना होगा जस्ट यूज़। तो फॉर एग्जांपल अभी मैं इस्तेमाल करने वाला हूँ port scanning का, तो मैं यहाँ पे यूज़ कर लेता हूँ यूज़, और आप देख सकते हैं सेकंड से थर्ड पे लिखा हुआ है पोर्ट स्कैन, तो हम यहाँ पोर्ट स्कैन करके देख लेते हैं। मैंने यहाँ लिख दिया यूज़ पोर्ट स्कैन। तो फ्रेंड जैसे ही आप पोर्ट स्कैन लिखेंगे इस मॉड्यूल के अंदर आप चले जाएंगे। मैं थोड़ा क्लियर कर देता हूं ताकि स्क्रीन आप अच्छे से देख पाएँ। तो पोर्ट स्कैन वाले मॉड्यूल्स में आ गए हैं। अब यहाँ पे क्वेश्चन आता है कि इस मॉड्यूल को किस तरह से आप यूज कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ आपको लिखना होगा सो। जैसे ही आप सो लिखेंगे इसके अंदर क्या-क्या वर्क कर सकते हैं वो सारा कुछ आ जाएगा। आप यहाँ पे टीसीपी सिन कर सकते हैं, टीसीपी कनेक्ट है, यूडीपी स्कैन है, एक्समैस स्कैन है, टीसीपी एक्नॉलेजमेंट स्कैन। इसका मतलब होता है कि फ्रेंड्स आपने टू वे हैंडशेक और थ्री वे हैंडशेक के बारे में अगर सुना हो तो आप ये समझ जाएंगे कि कनेक्टिविटी जब आप करनी होती है टारगेट के साथ तो इस तरह के हैंडशेक्स होते हैं। तो फ्रेंड्स ये इसके अंदर के पैरामीटर्स हैं जिन्हें आप यूज कर सकते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स इसे किस तरह से यूज़ किया जाए आप हेल्प लिख सकते हैं। हालांकि शुरू में भी उसने दिखाया था कि किस तरह से आप यूज़ कर सकते हैं, हेल्प लिखकर भी आप वो चीज़ें जान सकते हैं। अब यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन आता है इसे यूज़ करने के बारे में। तो चलिए फ्रेंड्स इसे हम यूज़ करते हैं। सबसे पहले हम टारगेट सेट कर देते हैं। तो सेट डी ई एस टी आपको लिखना पड़ेगा, डेस्टिनेशन। उसके बाद को अपना टारगेट लिखना है, जो भी आपका टारगेट है उसका आईपी एड्रेस लिख सकते हैं। तो मैंने एक आईपी टारगेट का आईपी एड्रेस यहाँ पे लिख दिया है। तो टारगेट, जो टारगेट है हमारा वो सेट हो चुका है। उसके बाद टारगेट सेट करने के बाद फ्रेंड्स अब हम इसे कैसे यूज कर सकते हैं, तो जैसा कि आपने लास्ट टाइम पढ़ ही लिया है तो यहाँ लिखना है इनिट। तो इनिट क्या करता है, रन करने का काम करता है इस मॉड्यूल को। और इनिट के बाद मैं यहाँ पे लिख देता हूँ ज़ीरो और एंटर कर देता हूँ। तो इससे जो है, जो मॉड्यूल है port scanning का वो रन अप हो जाएगा। अब आता है फ्रेंड्स कि अगर किसी पर्टिकुलर पोर्ट पे आपको रन अप करना हो तो कैसे करेंगे, यानी कि मान लीजिए पोर्ट नंबर 80 है जिस पे हमारी मेन जो सर्विस है ज़्यादातर टी सी टी सी पी है यू जो है वो काम करती है, उस पर हम किस तरह से कर पाएंगे। तो फ्रेंड्स उसके लिए आपको अलग कमांड देनी होगी। आप देख सकते हैं यहाँ पे पोर्ट नंबर 22, 80, 443, 9418 ये ओपन है। इन सब के अलावा अगर पर्टिकुलर पोर्ट देना चाहते हैं तो आप ऐसे भी लिख सकते हैं। यहाँ पे मैंने लिखा I N I T init two, जो फैसिलिटी थी टू नंबर पे आपने देखा होगा T C P U D P जो सीक्वेंस थी उसका मैं नंबर टू यूज़ कर रहा हूँ यहाँ पे। और उसके लिए मैंने यहाँ पे लिखा पी फोर पोर्ट के लिए इस्तेमाल किया गया है, एटी फोर पोर्ट नंबर एटी के लिए इस्तेमाल हम कर रहे हैं। और उसके बाद आर्ग्यूमेंट्स, यानी उसके लिए आपको लिखना होगा ए आर जी एस। तो ये तरीका है ऐसे इसे लगाने का। अब एंटर हम कर देते हैं तो आप देखेंगे पोर्ट नंबर 80 का जो रिजल्ट है वो आपको दिखाएगा। तो पर्टिकुलर पोर्ट्स पे भी आप कर सकते हैं फ्रेंड्स, ये एक सिंपल तरीका है and that is the way. अब उसके बाद हम बात करते हैं नेक्स्ट की, all scan ports on this आप देख सकते हैं आर ओपन, यानी कि ओपन दिखा रहा है ये जो पोर्ट है। उसके बाद बात आती है कि अगर आपको कोई भी मॉड्यूल सर्च करना हो तो बहुत आसान है। आपको जस्ट लिखना है S E A R C H search, और सर्च लिखने के बाद किसी भी मॉड्यूल का नाम लिखना है। मैं एक मॉड्यूल का नाम लिख देता हूँ फिलहाल, जिसका नाम है डी एन एस। मैं यहाँ पे नाम लिख रहा हूँ D N S, D N S B R U T E, D N S brute. तो जैसे ही आप लिखेंगे ये पूरा सर्च करके इस तरह का अगर कोई मॉड्यूल होगा इसके अंदर तो उसे सर्च करके दिखा देगा। उसके बाद आप इसे यूज कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स बहुत ही आसान है इसे यूज़ करना, जैसा कि मैंने पहले बताया। आप यहाँ देख सकते हैं कि उसने उसे हमें सर्च करके दिखा दिया है। आपको जस्ट क्या करना है, यूज़, और यूज़ करने के बाद ये जो मॉड्यूल का नाम है ये नाम आपको लिखना है। मैं इसे कॉपी करके यहाँ पे कर देता हूँ पेस्ट और एंटर हम कर देते हैं। अब हम ये मॉड्यूल यूज़ कर पा रहे हैं। अब क्वेश्चन वही आता है कि इसे कैसे रन अप करना है, तो आपको लिखना है एन ज़ीरो और एंटर कर देना है। और ये जो पोर्ट आ, मतलब D N S D S C P का जो ये वाला मॉड्यूल हम यूज़ कर रहे थे वो यूज आप कर सकते हैं। तो इस तरह से अलग अलग तरह की सर्विसेज के बारे में आप जानकारी ले सकते हैं अलग अलग मॉड्यूल्स की मदद से। तो फ्रेंड्स आप यहाँ देख सकते हैं पोर्ट नंबर 22 जो कि ओपन स्टेट में है, जो कि जिसके अंदर एस एस यानी कि सिक्योर सॉकेट वाली एस एस एच की जो सर्विस है वो यहाँ पे चल रही है। तो फ्रेंड्स बहुत आसान तरीके हैं। अगेन मैं इसे एग्जिट कर देता हूँ, एग्जिट से ये बंद हो जाएगा। और जैसे ही आप यहाँ लिखेंगे, अगेन क्लियर मैं कर देता हूँ, जैसे ही आप लिखेंगे सेंड मैप ये रन हो जाएगा। और इसे किस तरह से यूज़ करें उसके लिए आप हेल्प लिख सकते हैं, मॉड्यूल्स को यूज़ करने के लिए आप लिस्ट लिख सकते हैं। तो फ्रेंड्स <coughs> ये था हमारा आज का वीडियो। उम्मीद करता हूँ ये आपको पसंद आया होगा और अल्टीमेट टूल हम इसे कह सकते हैं कि ये एक अल्टीमेट टूल है जिसमें बहुत सारे फीचर्स आप यूज़ कर सकते हैं। scanning करने वाले लोगों के लिए काफ़ी बेहतर है। हैकर्स का सेकंड स्टेप्स होता है scanning, और इसी स्टेप्स के अंदर वो ज़्यादा से ज़्यादा अपने टारगेट के बारे में जानकारी इकट्ठा कर पाते हैं। और अगर ये फ्रेंड्स हमने अच्छी तरह से कर लिया तो हमारा बहुत हद तक टारगेट को कवर करने का जो तरीका है, मतलब टारगेट पे अपना कंट्रोल बनाना है, वो बहुत आसान हो जाता है हमारे लिए। तो अगर आप चाहते हैं ऐसे ही बेहतरीन वीडियोज़ आपको मिलते रहें तो देखते रहिए YouTube channel masters in ethical hacking, और जल्दी हम लेकर आने आने वाले हैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही बेहतरीन सॉफ्टवेयर पैकेज। होप सो वो भी आपको पसंद आएगा। तब तक के लिए फ्रेंड्स मिलते हैं। Thank you, good bye.